हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? तो आज मैं शेयर कर रही हूँ आप सभी के साथ में लाल छोले बनाने की रेसिपी। इसी के साथ मैंने शेयर किया है आप सभी के साथ में मसाला फुल्का रोटी, जिसे आप एक बार ज़रूर ट्राई करें फ्रेंड्स। दोनों का कॉम्बिनेशन बहुत अच्छा लगता है और बनाने में बहुत आसान है। चलिए फिर इस नई रेसिपी को कैसे बनाना है सीख लेते हैं। सबसे पहले मैंने यहाँ पे दो कप छोले लिए हुए हैं, जिसको मैंने ओवरनाइट सोक किया था। अब इसमें मैंने तीन मीडियम साइज़ का टमाटर, तीन मीडियम साइज़ की प्याज और तीन चार हरी मिर्चें डाल रही हूँ। एक मैंने तेज़ पत्ता लिया है, तीन चार लौंग ले रही हूँ मैं, एक दालचीनी का टुकड़ा, एक बड़ी इलायची और साथ ही इसमें हमें एक बड़े चम्मच नमक डालना है। साथ ही इसमें हमें दो से चार कप पानी डालना होगा और पानी डालकर हमें इसकी लिड लगा देनी है और दो तीन विसल आने तक इसको कुक कर लेना है, जिससे प्याज टमाटर अच्छे से गल जाएँ। और जब प्याज टमाटर गल गए हैं तो आप इसका निकाल कर इसका छिलका अलग कर लीजिए, इसको ग्राइंड कर लीजिए और बाकी आपको प्रेशर कुकर को वापस से चढ़ा देना है और चने को कुक कर लेना है। इधर जब चना कुक हो जाता है तो हमें कढ़ाई में सरसों का तेल डालना है और इसमें हमें डालनी है साबुत ज़ीरा एक चम्मच और इसके साथ ही जब वो क्रैकल हो जाए तो इसमें लहसुन अदरक की पेस्ट डालनी है एक एक बड़े चम्मच। और अब इसको हमें लगातार आधे से एक मिनट तक भून लेना है। ये देखिए मसाला दानेदार हो गया है, रॉ स्मेल ख़त्म हो गई है इसका। तो अभी मैं इसमें क्या कर रही हूँ कि हमारा तैयार किया हुआ जो पेस्ट था ना, प्याज, टमाटर, हरी मिर्च का, वो यहाँ पर डाल देना है और डालकर इसको लगातार अच्छे से मिलाना है। और अब जब ये मसाला डाला है तो वो साथ में मसाले डाल दीजिए पिसे हुए। इसमें कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर एक चम्मच, नमक आधे चम्मच, क्योंकि चनों में भी नमक है, हल्दी पाउडर आधे छोटे चम्मच, धनिया पाउडर एक बड़े चम्मच और इसी के साथ मैं इसमें गरम मसाले का पाउडर डाल रही हूँ आधे छोटे चम्मच। आप यहाँ पे छोले मसाला भी डाल सकते हैं अगर आपके पास में अवेलेबल हो तो। और डालकर इसको बहुत अच्छे से मिला दीजिए और इस तरह से मसाले को भूनना है हमें तो फ्लेम लो कर कर इसे ढक कर हमें कुक करना होगा, जिससे मसाले की जो खुशबू इसी में रहे और वो बहुत अच्छे से भुन जाए। तो लगातार तीन चार मिनट तक मैंने लो फ्लेम पे मसाले को लिड लगाकर भून लिया है, जिससे बहुत ही अच्छा दानेदार टेक्सचर का मसाला हो गया है, ऑयल सेपरेट होकर सरफेस पे नज़र आ रहा है। तो इस पॉइंट पे हमें क्या करना है, मसाले को दो हाथ भून लेना है और उसके बाद में इसमें हमारे सारे छोले जो उबाल कर रखे हैं हमने वो डाल देना है इसमें। और अब इसको अच्छे से मिलाकर मैश कर लेना है। हल्का हल्का मैश कर दीजिए और हल्का हल्का खड़ा खड़ा रहेगा, वो दाना दिखेगा तो अच्छा लगता है। और जो थोड़ा मैश हो जाएगा उससे ग्रेवी बन जाएगी, बाइंड आ जाएगा। अभी यहाँ पे लिड लगा देनी है हमें और पाँच मिनट तक इसको बहुत धीमी आंच पे लो फ्लेम पे कुक कर लेना है, जिसकी वजह से छोले में बहुत अच्छा फ्लेवर आ जाता है, बहुत अच्छा सा मसालों का फ्लेवर जज्ब हो जाता है। तो यहाँ पे देखें ऊपर से मैं गार्निश कर रही हूँ बारीक कटे हुए हरे धनिया के साथ में। बहुत ही सिंपल आसान मेथड से कुकर में आप इस तरह से छोले बनाइएगा फ्रेंड्स, बहुत ही झटपट बनेगा और अगर आपने ऐसे ट्राई कर लिया तो आप इसी तरह से छोले बनाकर खाना चाहेंगे। बहुत ही यमी बनते हैं, एक बार ज़रूर बनाकर देखें। और मैं इस छोले के साथ में आपके साथ में एक नई रेसिपी शेयर कर रही हूँ फुल्का रोटी की, जो कि मसाले वाली है। सबसे पहले हमें उसकी स्टफिंग बनानी है, जिसके लिए मैंने यहाँ पे पनीर लिया हुआ यानी कि कॉटेज चीज़ मैंने पचास ग्राम लिया है और उसको मैंने कद्दूकश कर लिया है, यानी ग्रेट कर लिया है। अब इसमें मैंने कसूरी मेथी थोड़ा सा डाला है, साथ ही मैं यहाँ पे डाल रही हूँ बारीक कटा हुआ हरा धनिया।
भुना कुटा हुआ ज़ीरा पाउडर आधे छोटे चम्मच डालना है, नमक डालना है। इसी के साथ पिसी हुई लाल मिर्च पाउडर डालिएगा। साथ ही इसको चटपटा अच्छा फ्लेवर देने के लिए थोड़ा सा काला नमक और थोड़ा सा चाट मसाले का पाउडर ज़रूर डालिएगा। और डालकर हाथों से ये जो स्टफिंग है इसको अच्छे से मिला लीजिए और बहुत अच्छे से आपकी स्टफिंग बन जाएगी। यही स्टफिंग हमारे फुल्का रोटी की है। तो अभी हमें क्या करना है, गेहूँ का आटा नॉर्मल गूँथ कर ले लेना है, जैसे हम, जिससे हम नॉर्मल रोटी चपाती घर पे बनाते हैं ना, ठीक वैसे ही कुछ अलग नहीं करना आपको। और उस तरह से इस रोटी की लोई बनाकर इसमें हमें ये स्टफ़ कर देनी है स्टफिंग। देखिए इस तरह से मैंने स्टफिंग को बहुत अच्छे से डाल दिया है। बस एक चम्मच ही काफ़ी होगा और पूरा अच्छा सा भरवा मसाला फुल्की बनकर तैयार होता है, जो कि बहुत अच्छा लगता है। यहाँ पे देखिए लोई हमारी रेडी हो गई है तो अभी हमें इसको बेल लेना है। थोड़ा सा बोर्ड पे सूखा फ्लावर ले लेंगे और लेकर इसको अच्छे से बेल लीजिएगा। हल्का सा पतला बेलिएगा, ना ज़्यादा बड़ा कीजिएगा, ना ज़्यादा छोटा रखिएगा। इस तरह से इवन सा हो गया है ये और बिल्कुल राउंड बिला है। तो अभी हमें इसको इस तरह से बेल कर रेडी कर लेना है और सारे मैंने बेल कर तैयार कर लिया है। इस तरह से आप जब मसाला फुल्का रोटी बनाएंगे ना फ्रेंड्स तो बहुत अच्छा लगेगा, प्लस हेल्दी भी है, क्योंकि मैं इसको तवे पे सेक रही हूँ और दिखाऊंगी आपको ये फुले फुले से बनेंगे बिल्कुल नरम मुलायम से। तो इसे तवे पे डालकर तीस चालीस सेकंड सेक लीजिए और एक साइड इसको सेक लेने के बाद में डायरेक्ट आपको इसकी फ्लेम पे इसको फुला लेना है। ये देखें बिल्कुल फुल्का रोटी इसी तरह से बनाया कीजिएगा, बहुत अच्छा लगेगा, बहुत ही मज़े का बनता है। और क्योंकि इसमें जो स्टफिंग हमने डाली है ना वो इसको और भी अच्छा टेस्ट देती है। तो एक दो मैं आपको और दिखाती हूँ फ्रेंड्स। इसी तरह से हल्का सा एक तरफ से सेक लेना है और जब ये सिक जाती है तो फिर डायरेक्ट फ्लेम पे, फायर पे आपको इसको सेक लेना है, जिससे ये फुली फुली सी बनती है और बहुत अच्छी लगती है खाने में। हल्का सा अलट पलट कर कर भी आप सेक सकते हैं। ये देखिए कितनी फुली फुली सी बनी है, बिल्कुल पफअप हो चुकी है। और ये घर के नॉर्मल से गेहूं के आटे जो चपाती हम खाते हैं ना, उसी की रोटी हमने बनाई है, बस अलग स्टफिंग है। तो इसी तरह से मैंने सारी मसाला फुल्का रोटी बनाकर तैयार कर ली है फ्रेंड्स। अभी मैंने यहाँ पे घर का घी इसके ऊपर ब्रश करना है, तो यहाँ पे मैं हल्का हल्का सा ब्रश कर दे रही हूँ, जिससे रोटियों में बहुत अच्छा टेक्सचर भी आ जाएगा, प्लस फ्लेवर भी आ जाएगा और नरम मुलायम रहेंगी ज़्यादा टाइम तक। अभी यहाँ पे हमने जो छोले बनाकर रखे हैं, लाल छोले, वो हम इसको डिश आउट कर लेते हैं। और इस तरह से ये मसाला फुल्का रोटी एक बार ज़रूर बनाए फ्रेंड्स, बहुत ही अच्छा है, लाइट है। लंच या डिनर के लिए आप इसको ट्राई कर सकते हैं, जो कि आपको बहुत अच्छी लगेगी। तो एक बार उम्मीद है रेसिपी ट्राई करेंगे आप, कैसी लगी मुझे ज़रूर बताइएगा। ट्राई करते हैं तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। इसी तरह की और भी धमाकेदार लेटेस्ट रेसिपीज़ मेरे चैनल पर डली हुई हैं फ्रेंड्स, तो अगर आपने नहीं देखी या पहली बार देख रहे हैं तो जाएं एक बार चैनल विजिट करें, वहाँ पे कुछ अच्छा नहीं आपको ज़रूर मिलेगा, जो कि उम्मीद है आपको बहुत पसंद आएगी। तो एक बार लाइक कीजिएगा, ट्राई कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और जब बनाते हैं आप इसे तो मुझे अपने वैल्यूएबल फीडबैक ज़रूर दीजिएगा। देखिए मैं आपको अब इसको तोड़कर दिखाती हूँ फ्रेंड्स। ये देखिए कितनी नरम मुलायम फुली फुली सी हमारी फुल्का रोटी बनकर तैयार हुई है और ये अलग सी है क्योंकि इसमें हमने स्टफिंग की है पनीर मसाला की, तो बहुत अच्छी लगती है और छोले के साथ में इसका कॉम्बिनेशन बहुत ज़बरदस्त है। एक बार ज़रूर बनाएं। फिर मिलूंगी मैं नेक्स्ट टाइम एक नई धमाकेदार ज़बरदस्त रेसिपी लेकर। तब तक अपना ख्याल रखें, दुआओं में याद रखिएगा। Bye, thanks for watching.